बच्चों, आपके सामने परिष्कृत हिंदी आशुलिपि का डिक्टेशन हिंदी का दे रहा हूँ आउटलाइन के साथ। देखिए आउटलाइन कैसे बनेगी। प्रत्येक प्र को आधा करें, प्रत्येक, यहाँ ज़्यादा ज़्यादा आप यह लगा सकते हैं। यहाँ प्रत्येक नागरिक को डबल कर दें। प्रत्येक नागरिक को अपने अधिकारों अपने अधिकारों, ये पूरा फ्रेजेस बन जाएगा। और कर्तव्यों, कर्तव्य को आप आधा करेंगे तो भी कर्तव्य हो जाएगा, या फिर अगर आप चाहें कर्तव्यों, कर्तव्य हाफ करके कर्तव्यों इस तरीके से बना सकते हैं। कि जानकारी, जान को डबल कर दें, जानकारी होनी चाहिए, होना होने का सब चिन्ह है, होनी चाहिए। अधिकार ध को डबल करें और कर्तव्यों को अलग नहीं किया जा सकता, किया जा सकता है। यह भी इधर लगा दिया मैंने, यहीं नहीं किया जा सकता है। प्रत्येक अधिकार, प्रत्येक अधिकार के साथ कर्तव्य जुड़ा हुआ, जुड़ा हुआ होता है। पूर्ण विराम। जैसे प्रत्येक बालक को शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार है, है भी लगा दो इसी में, एक साथ पूरा प्राप्त करने का अधिकार है। शिक्षा पाने के साथ साथ इसमें बालक का कर्तव्य भी जुड़ा हुआ है। प्रत्येक बालक का कर्तव्य है कि, कर को हाफ़ करके है कि लगा दीजिए, एक साथ बन जाएगा। कर्तव्य है कि वह मन लगाकर शिक्षा प्राप्त करे। माता पिता, माता को ऊपर से काट दें, माता पिता का कर्तव्य है कि एक साथ बना दें, वह बच्चे की शिक्षा की पूरी व्यवस्था करे। एस टी लूप लगा दें यहाँ पर, व्यवस्था करे। प्रत्येक इसका पूरी एक साथ फ्रेजेस बन जाएगा। स्थानीय स्वायत्त संस्था, स्थानीय स्वायत्त संस्था का चुनाव के लिए सब चिन्ह है, वह चुनाव होता है। चुनाव द्वारा इन संस्थाओं में प्रतिनिधि चुने जाते हैं। जितने अच्छे प्रतिनिधि, जितने अच्छे प्रतिनिधि आएँगे, आएगा, आएँगे सब चिन्ह घेरा, आएँगे, उतना ही अच्छा कार्य वे कर सकेंगे, एक साथ कर सकेंगे। पूर्ण विराम। आगे देखें, उतना ही अच्छा कार्य कर सकेंगे। प्रत्येक संस्था अपने कार्यों को अच्छी तरह से, ये पूरा फ्रेज है, करने के लिए, करने के लिए कुछ नियम एवं कानून, कम काम की बिंदी लगा दें, कानून बनाती है।
इन नियमों को तोड़ने पर दंड दिया जाता है। दंड को आधा कर दें, दंड दिया जाता है। हमें इन हमें इन सब नियमों की पालना करनी चाहिए। पूर्ण विराम। शांति और व्यवस्था, ये पूरा फ्रेजेस है। शांति की डायरेक्शन इधर, व्यवस्था का स्टूल लगाना है। बनाए रखने के लिए नियमों का पालन आवश्यक है। ये पूरा सामाजिक जीवन के लिए एक फ्रेजेस है। सामाजिक जीवन के लिए, सामाजिक जीवन के लिए नियमों का नियमों का होना होना का सब चिन्ह बहुत ज़रूरी है। ये नियम हमारी भलाई के लिए, एक साथ बनेगा भलाई के लिए बनाए जाते हैं, बनाए जाते हैं। ये नियम हमारी भलाई के लिए बनाए जाते हैं। यदि कोई व्यक्ति का सब चिन्ह नियम तोड़ता है, इसको ऐसा बना तो तोड़ता है तो उससे समाज को नुकसान का सब चिन्ह नुकसान होता है।
तो बच्चों, ये डिक्टेशन मैंने आपको आउटलाइन बना के दिखाया। अब इसको आप 80 के स्पीड से डिक्टेशन नोट करें। प्रत्येक नागरिक को अपने अधिकारों और कर्तव्यों की जानकारी होनी चाहिए। अधिकार और कर्तव्यों को अलग नहीं किया जा सकता है। प्रत्येक अधिकार के साथ कर्तव्य जुड़ा हुआ होता है। जैसे प्रत्येक बालक को शिक्षा प्राप्त <clears throat> करने का अधिकार है। शिक्षा पाने के साथ साथ इसमें बालक का कर्तव्य भी जुड़ा हुआ है। प्रत्येक बालक का कर्तव्य है कि वह मन लगाकर शिक्षा प्राप्त करे। माता पिता का कर्तव्य है कि वह बच्चे की शिक्षा की पूरी व्यवस्था करे। प्रत्येक स्थानीय स्वायत्त संस्था का चुनाव होता है। चुनाव द्वारा इन संस्थाओं में प्रतिनिधि चुने जाते हैं। जितने अच्छे प्रतिनिधि आएँगे, उतना ही अच्छा कार्य वे कर सकेंगे। प्रत्येक संस्था अपने कार्यों को अच्छी तरह से करने के लिए कुछ नियम एवं कानून बनाती है। इन नियमों को तोड़ने पर दंड दिया जाता है। हमें इन सब <clears throat> नियमों की पालना करनी चाहिए। शांति, शांत और शांति और व्यवस्था, या शांति कर लीजिए इसको आप। शांति और व्यवस्था बनाए रखने के लिए नियमों का पालन आवश्यक है। सामाजिक जीवन के लिए नियमों का होना बहुत ज़रूरी है। ये नियम हमारी भलाई के लिए बनाए जाते हैं। यदि कोई व्यक्ति नियम तोड़ता है तो उससे समाज को नुकसान होता है। ये मैंने आपको अस्सी और अब सौ की गति का डिक्टेशन दे रहा हूँ। प्रत्येक नागरिक को।
अपने अधिकारों और कर्तव्यों की जानकारी होनी चाहिए। अधिकार और कर्तव्यों को अलग नहीं किया जा सकता है। प्रत्येक अधिकार के साथ कर्तव्य जुड़ा हुआ होता है। जैसे प्रत्येक बालक को शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार है। शिक्षा पाने के साथ साथ इसमें बालक का कर्तव्य भी जुड़ा हुआ है। प्रत्येक बालक का कर्तव्य है कि वह मन लगाकर शिक्षा प्राप्त करे। माता पिता का कर्तव्य है कि वह बच्चे की शिक्षा की पूरी व्यवस्था करे। प्रत्येक स्थानीय स्वायत्त संस्था का चुनाव होता है। चुनाव द्वारा इन संस्था, संस्थाओं में प्रतिनिधि चुने जाते हैं। जितने अच्छे प्रतिनिधि आएँगे, उतना ही अच्छा कार्य वे कर सकेंगे। प्रत्येक संस्था अपने कार्यों को अच्छी तरह से करने के लिए कुछ नियम एवं कानून बनाती है। इन नियमों को तोड़ने पर दंड दिया जाता है। हमें इन सब नियमों की पालना करनी चाहिए। शांति और व्यवस्था बनाए रखने के लिए नियमों का पालन आवश्यक है। सामाजिक जीवन के लिए नियमों का होना बहुत ज़रूरी है। ये नियम हमारी भलाई के लिए बनाए जाते हैं। यदि कोई व्यक्ति नियम तोड़ता है तो उससे समाज को नुकसान पहुँचता है। बच्चों, पूरे पैसेज का स्क्रीनशॉट भी ले लें आप। ये मैंने आपको 80 और 100 की स्पीड से डिक्टेशन दिया है। अब आप इसको सबसे पहले सब आउटलाइन की प्रैक्टिस करें। सारे आउटलाइन एडवांस है। उसके बाद आप 80 की स्पीड से और 100 की स्पीड से इसका डिक्टेशन लें। आपको लिखने में बहुत आसानी रहेगी। यदि आपको ये डिक्टेशन अच्छा लगता है तो उसको सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।